Hello guys, my name is Sanjay Gagiyan. अपने YouTube channel Gagiyan classes में आपका स्वागत करता हूं। आप सभी जानते हैं कि हमने indian polity को स्टार्ट किया हुआ है, भारतीय राजनीति को स्टार्ट किया हुआ है, जिसमें हम पढ़ रहे हैं indian constitution, भारतीय संविधान। और भारतीय संविधान में अभी तक हमने एक वीडियो बनाई है जिसमें हमने 395 अनुच्छेद और 22 भाग को एक ट्रिक के माध्यम से याद किया था और अच्छी तरह समझा था। आज उसी को कंटिन्यू करते हुए हमारे पास जो बचती है वो बचती है शेड्यूल यानी कि अनुसूचियाँ। तो आज जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे अनुसूचियों के बारे में। तो अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं और हम पढ़ेंगे अनुसूचियों के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं 26 नवंबर 1949, 26 नवंबर 1949 को हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनके क्या हुआ था, तैयार हुआ था। कब तैयार हुआ था? ये हुआ था आपका 26 नवंबर 1949। इसके बाद 26 जनवरी 1950 को हमारा जो संविधान है उसको इन्फोर्स कर दिया गया था, उसको क्या कर दिया गया था, उसको लागू कर दिया गया था। तो हमारे संविधान में जो स्टार्टिंग में थी वो आपके पास 8 अनुसूचियां थी, 8 शेड्यूल थी, 8 अनुसूचियां थी। धीरे धीरे इन अनुसूचियों में जैसे जैसे टाइम बदलता है ऐसे ऐसे हमारा संविधान चेंज हुआ। क्योंकि संविधान क्या है, एक लाइव डॉक्यूमेंट है। किसके लिए? लाइव पीपल के लिए, जिंदा लोगों के लिए, जीवित लोगों के लिए। जैसे जैसे टाइम बदलेगा ऐसे ही संविधान में भी बदलता जाएगा। तो 8 अनुसूचियां थी, इसमें हमने 4 अनुसूचियों को ऐड किया। 4 अनुसूची को हमने क्या किया, इसमें ऐड किया। 4 अनुसूचियों को ऐड करने के बाद हमारे पास एट ए प्रेजेंट टाइम जो हमारे पास अनुसूचियां है वो हमारे पास कितनी अनुसूचियां है, वो हमारे पास है 12 अनुसूचियां, 12 शेड्यूल। अब हम सबसे पहले ये पढ़ेंगे, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि आपकी जो 4 अनुसूचियां, कौन कौन सी अनुसूचियां इसमें जोड़ी गई, कौन कौन से संविधान संशोधन से अनुसूचियों को जोड़ा गया, तो हम इसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे 9वीं अनुसूची। 9वीं अनुसूची।
8 हमारे पास थी, तो सबसे पहले जोड़ी गई 9वीं अनुसूची, और 9वीं अनुसूची को जो जोड़ा गया वो जोड़ा गया पहले ही कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से, जो फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ था 1951, यानी कि 1951 का पहला ही संविधान संशोधन के द्वारा हमारे पास क्या जोड़ी गई थी, 9वीं अनुसूची को जोड़ा गया था। इसके बारे में क्या प्रावधान है मैं जब आपको ट्रिक बताऊंगा उस ट्रिक में आपको पता चल जाएगा। इसके बाद बात करते हैं 10वीं अनुसूची की। 10वीं अनुसूची की 10वीं अनुसूची को जो जोड़ा गया वो जोड़ा गया आपके पास 52वां संविधान संशोधन, 52वां संविधान संशोधन जोड़ा गया आपके पास 1985, 1985 में हमारे पास 52वें संविधान संशोधन से 10वीं अनुसूची को क्या करा, ऐड किया गया, जोड़ा गया। इसके बाद हम बात करते हैं 11वीं अनुसूची। 11वीं अनुसूची, 11वीं अनुसूची को जो जोड़ा गया वो आपके पास 73वां संविधान संशोधन 1992, 73वां संविधान संशोधन किया गया 1992 में, तो जोड़ा गई आपके पास 11वीं अनुसूची। इसके बाद बात करते हैं 12वीं अनुसूची कब जोड़ी गई। 12वीं अनुसूची जो जोड़ी गई वो 12वीं अनुसूची जोड़ी गई आपके पास 74वां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, 74वां संविधान संशोधन 1992। तो इस तरह हमने 4 अनुसूचियों को जोड़ा। पहले जोड़ा हमने 1951 पहले ही संविधान संशोधन से, फिर जोड़ा 1985 में जब इंदिरा गांधी की सरकार थी 52वें कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से, फिर हमने जोड़ा 1992 में 73वें कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से, और फिर हमने 1992 में ही 74वां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया और अपने 12वीं अनुसूची को जोड़ दिया। तो ये थे हमारे पास 12 अनुसूची के बारे में कि 12 अनुसूची हमारी कब कब ऐड की गई। अब बात करते हैं अपनी ट्रिक से। हम 12 की 12 अनुसूची को ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। तो हमारी ट्रिक क्या होगी? हमारी ट्रिक होगी tears of old, tears of old PM। तो आपको बस यही ट्रिक याद करनी है, टीयर्स ऑफ ओल्ड PM। पहली अनुसूची टी से बनेगी, दूसरी अनुसूची ई से बनेगी, तीसरी अनुसूची आपकी ए से बनेगी, चौथी अनुसूची आर से बनेगी, पांचवी अनुसूची एस से बनेगी, छठी अनुसूची ओ से बनेगी, सातवीं अनुसूची एफ से बनेगी, आठवीं बनेगी ओ से, नौवीं बनेगी एल से, 10वीं बनेगी डी से, 11वीं बनेगी आपके पास पी से और 12वीं बनेगी आपके पास एम से।
तो इस तरह हमारी 12 की 12 अनुसूची इन सेंटेंस के थ्रू कंप्लीट हो जाएगी। तो हमारा सेंटेंस क्या है? Tears of old PM, tears of old PM। अब बात करते हैं किस किस के बारे में बात की गई है। सबसे पहले हम पहली अनुसूची की बात की गई है टी। टी का मतलब होता है टेरिटरी। टेरिटरी, टेरिटरी का मतलब होता है आपके पास बाउंड्री या आपके पास सीमा, या हम कह देंगे नेम यानी कि नाम। तो पहली अनुसूची में जो प्रावधान रखा है वो प्रावधान रखा है किस स्टेट का और किस केंद्र शासित प्रदेश का क्या नाम होगा और उसकी बाउंड्री कितनी होगी, कहाँ तक उसकी बाउंड्री होगी, ये सभी के सभी प्रावधान हमने पहली अनुसूची में रखे हैं। तो टी से क्या हुआ आपका टेरिटरी। आप समझ गए होंगे कि पहली अनुसूची में क्या रखा गया है आपके पास स्टेट का नाम, स्टेट की बाउंड्री किसकी कितनी है और कहाँ तक है, ये सभी की सभी हमने पहली अनुसूची में डाल दी। बात करते हैं दूसरी अनुसूची की। दूसरी अनुसूची में डाला गया एमुलेशन। एमुलेशन यानी कि सैलरी। यहाँ पे जितनी भी आपके पास सैलरी और प्रिविलेज है वो सारे के सारे आपके कहाँ डाले गए, वो डाले गए आपके पास दूसरी अनुसूची में। सैलरी किस किस की सैलरी के बारे में बताया गया है, जैसे आपके पास प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट है, जैसे आपके पास गवर्नर है, जैसे आपके पास स्पीकर है, जैसे आपके पास डेप्यूटी स्पीकर है, जैसे आपके पास चेयरमैन है, जैसे आपके पास डेप्यूटी चेयरमैन है, जैसे आपके पास हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, जैसे आपके पास कंट्रोल और ऑडिटर ऑफ जनरल है। तो इन सभी की सभी सैलरी के बारे में जो बात की गई है वो की गई है सेकंड शेड्यूल में, यानी कि दूसरी अनुसूची में। लेकिन हमेशा आपको याद रखना है कि prime minister and cabinet minister या काउंसिल मिनिस्टर, इनकी सैलरी के बारे में दूसरी अनुसूची में कोई भी बात नहीं की गई है। बात करते हैं हम थर्ड अनुसूची की। तीसरी अनुसूची हमारी आती है ए। ए का मतलब होता है आपके पास अफर्मेशन। ए मीन्स क्या होता है आपके पास? अफर्मेशन। अफर्मेशन क्या होता है? ओथ।
ओथ यानी कि शपथ। तो शपथ के बारे में जो भी बात की गई है वो शपथ के बारे में बात की गई है आपके पास कौन सी अनुसूची में? तीसरी अनुसूची में। जैसे आपके पास प्रेसिडेंट को शपथ दिलाई जाती है और आपके पास जो लेजिस्लेटिव असेंबली या लेजिस्लेटिव काउंसिल या आपका लोकसभा राज्यसभा में जो शपथ दिलाई जाएगी वो सारा शपथ का प्रावधान कहाँ पे रखा जाएगा? वो रखा जाएगा आपके पास तीसरी अनुसूची में। बात करते हैं चौथी अनुसूची की। चौथी अनुसूची क्या होती है? चौथी अनुसूची होती है, are means होता है राज्यसभा। राज्यसभा, तो राज्यसभा में किस स्टेट की कितनी एलोकेटेड सीट है, कितनी एलोकेटेड सीट है, उसके बारे में जो प्रावधान है वो है आपके पास चौथी अनुसूची। राज्यसभा में किस स्टेट से कितने प्रतिनिधि आने चाहिए, किस स्टेट को कितनी सीट दी गई है, वो सारा का सारा प्रावधान आपका चौथी अनुसूची में है, फोर्थ शेड्यूल में है। पांचवी अनुसूची की बात करेंगे हम। पांचवी अनुसूची जो होगी हमारे पास वो होगी आपके पास एस। एस का मतलब होता है शेड्यूल्ड एंड ट्राइब्ड एरिया, यानी कि ऐसे अनुसूचित क्षेत्र और जनजाति क्षेत्र के एडमिनिस्ट्रेशन और कंट्रोल के लिए जो प्रावधान या प्रोविज़न होंगे वे कौन सी अनुसूची में रखे जाएंगे? वे रखे जाएंगे आपके पास पांचवी अनुसूची में। लेकिन ATM इन चार राज्यों को छोड़ के जितने भी आपके पास एक्सेप्ट, इन चार राज्यों को छोड़ के जितने भी आपके पास राज्यों की शेड्यूल्ड एंड ट्राइब्ड एरिया उसके एडमिनिस्ट्रेशन और कंट्रोल के लिए जो प्रोविज़न होंगे वो कौन सी अनुसूची में रखे जाएंगे? फिफ्थ अनुसूची में, यानी कि पांचवी अनुसूची में। कौन कौन से राज्यों को छोड़कर? एक हो जाएगा A4 होता है आसाम, T होता है त्रिपुरा, M मतलब होता है मेघालय और M मतलब होता है मिजोरम। तो इन चार राज्यों को छोड़ के बाकी जितने भी राज्य हैं उनके शेड्यूल और ट्राइब एरिया का प्रोविजंस रखे जाएंगे आपके पास पांचवी अनुसूची में। तो छठी अनुसूची में क्या होएगा? छठी अनुसूची में हो जाएगा ओ फिर मीन्स अदर। ओ मीन्स क्या हो जाएगा? अदर। अदर का मतलब होता है ATM, यानी कि इन चार राज्यों के जो शेड्यूल और ट्राइब एरिया के प्रोविजंस होंगे वे रखे जाएंगे आपके पास छठी अनुसूची में, यानी कि सिक्स्थ शेड्यूल में। बात करते हैं सेवेंथ शेड्यूल की। सेवेंथ शेड्यूल होता है आपके पास F4 होता है फेडरल। फेडरल का मतलब होता है संघीय। संघीय का मतलब यानी कि यहाँ पर यूनियन भी आएगा, यहाँ पे क्या आएगा? स्टेट भी आएगा।
तो हमारे पास लिस्ट बनाई जाती है, यूनियन जिस पर कानून बनाएगा उसे बोलते हैं यूनियन लिस्ट, यानी कि जिस पर केंद्र सरकार कानून बना सकती है उसे यूनियन लिस्ट बोला जाता है, जिस पर राज्य सरकार कानून बना सकती है उसे स्टेट लिस्ट बोला जाता है, और जिस पर दोनों कानून बना सकते हैं उन्हें बोला जाता है कंकरेंट लिस्ट, यानी कि समवर्ती सूची। तो हमारे पास तीन सूचियाँ होती है। पहली लिस्ट होगी आपकी संघ लिस्ट यानी कि यूनियन लिस्ट, राज्य सूची स्टेट लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट यानी कि समवर्ती सूची। तो यहाँ पर आइटम डाले गए हैं इन लिस्ट में कि ये आइटम पर कानून जो है केंद्र बना सकती है, इस आइटम पर कानून स्टेट बना सकती है और इस आइटम पर कानून दोनों बना सकते हैं। यूनियन किस किस पर बनाएगी? यूनियन बनाएगी जैसे कि आपके पास बैंकिंग है, जैसे आपके पास डिफेंस है, जैसे आपके पास रेलवे है, एटसेट्रा। आपके पास क्या होगी, इस पर बनाएगी यूनियन कानून यानी कि केंद्र सरकार। तो स्टेट किस पर कानून बना सकती है? स्टेट कानून बना सकती है एग्रीकल्चर पर, स्टेट कानून बना सकती है हेल्थ पर, स्टेट कानून बना सकती है पुलिस पर। यहाँ पर कानून कौन बनाएंगे? यहाँ पर कानून बनाएगी स्टेट यानी कि राज्य सरकार। और दोनों कानून किस पर बना सकते हैं? तो एजुकेशन और आपके पास इलेक्ट्रिसिटी पे जो कानून बनाएंगे वे आपके पास दोनों कानून बनाएंगे। तो इस तरह हमारी लिस्ट रखी गई है। यूनियन लिस्ट में जो आइटम डाले गए हैं वो डाले गए हैं 100, स्टेट लिस्ट में जो आइटम डाले गए हैं वो कितने डाले गए हैं 61, और कंकरेंट लिस्ट में आइटम डाले गए हैं 52। तो इस तरह क्वेश्चन आ जाता है कि यूनियन लिस्ट में कितने आइटम डाले गए हैं 100 यानी कि 100, स्टेट लिस्ट में कितने डाले गए हैं यानी कि 61, और समवर्ती सूची या कंकरेंट लिस्ट में कितने आइटम डाले गए हैं 52। अब बात करते हैं ओ की। ओ का क्या होता है? ओ का होता है ऑफिशियल लैंग्वेज। ऑफिशियल लैंग्वेज, आधिकारिक भाषा। हमारे संविधान में कितनी भाषाओं को स्वीकृत किया गया है? स्टार्टिंग में जब हमारा संविधान बना था तो हमारे पास जो है 14 भाषाओं को क्या किया गया था, स्वीकृत किया गया था, एक्सेप्ट किया गया था। लेकिन बाद में जो है 8 और भाषाओं को ऐड किया गया। तो फिलहाल हमारे पास जो आ जाएगी वो हमारे पास एट ए प्रेजेंट टाइम में कितनी भाषाएं हैं, एट ए प्रेजेंट टाइम में हमारे पास कितनी भाषाएं हैं, 22 यानी कि 22। लेकिन इंग्लिश जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है, इंग्लिश हमारी भाषा का हिस्सा नहीं है। बात करते हैं एल। एल से मतलब होता है आपके पास लैंड।
ये आपके पास 9वीं अनुसूची है और मैंने आपको बता दिया 9वीं अनुसूची को पहले कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1951 से ऐड किया गया। L for land का मतलब क्या होता है, 9वीं अनुसूची को जोड़ने की ज़रूरत क्यों पड़ी? क्योंकि आप सभी जानते हो कि जब यहाँ पर अंग्रेज़ों का राज था, ब्रिटिश का राज था, तो ब्रिटिश रूल में क्या होता था, ब्रिटिश सरकार टैक्स वसूलती थी और टैक्स वसूलने के लिए उन्होंने अपॉइंट किया था ज़मींदारी सिस्टम, यानी कि ज़मींदार को अपॉइंट किया कि आप किसानों से क्या लो, टैक्स लो। ज़मींदार टैक्स लेते थे और उनका हिस्सा जो टैक्स का हिस्सा देते थे ब्रिटिश सरकार को, और कुछ हिस्सा अपने पास रख लेते थे और ज़मीन रख लेते थे। तो जब अंग्रेज़ यहाँ से छोड़ के चले गए तो वे ज़मीनें जो रह गई वो किस पर रह गई, ज़मींदारों पर। जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो यहाँ की सरकार ने गरीब जो लोग थे उनके बारे में सोचा और जिनके पास ज़्यादा ज़मीन थी उन्हें उनसे लेकर गरीबों को देने की सोची। लेकिन इस पर क्या हुआ, ज़मींदार चले गए कोर्ट, उन्होंने कहा ये हमारी ज़मीन है, ये आप हमें कैसे छीन सकते हो। तो इसके लिए इन्होंने एक आपके पास संविधान संशोधन किया कि हम ऐसा संविधान संशोधन करेंगे। पहला कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1951 में किया कि हम जो कानून बनाएंगे लैंड के ऊपर उसमें ये कोर्ट इंटरफेरेंस नहीं करेगी, आप कोर्ट में नहीं जा सकते हो। तो ये कानून बनाया गया था आपके पास पहली कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1951 में। तो ये लैंड से मतलब होता है ये। अब बात करते हैं डी। डी का मतलब होता है आपके पास डिफेक्शन। डी का मतलब होता है डिफेक्शन। डिफेक्शन क्या होता है? दल बदल। डिफेक्शन क्या होता है आपके पास? दल बदल। तो दल बदल क्या होता है इसको भी हम समझेंगे। दल बदल होता है आपके पास, जैसे आपके पास ये इंडिया है और इंडिया में इतनी पार्टी जो है यहाँ से एमपी चुने गए और इनकी क्या बनी, मेजोरिटी। जब इनकी मेजोरिटी बनी तो इन्होंने क्या अपनी सरकार बना ली। इतने एमपी चुन के इन्होंने अपनी क्या बना ली, गवर्नमेंट बना ली। गवर्नमेंट बनाने के बाद अगर इनमें से कुछ एमपी जीतने के बाद इस पार्टी को छोड़कर, सपोज that इतने एमपी इस पार्टी को छोड़कर अपोजिट पार्टी को ज्वाइन कर ले, तो ये पार्टी क्या हो जाएगी, बहुमत इसका कम हो जाएगा। जब मेजोरिटी कम हो जाएगी तो ये पार्टी आपकी डिसॉल्व हो जाएगी, यानी कि इनको जो है दोबारा चुनाव करवाना होगा। तो इस चीज़ से बचने के लिए इंदिरा गांधी की सरकार ने 1985 में कानून बनाया आपका, कौन से कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट्स है, 52वें कॉन्स्टिट्यूशन 1985 के अमेंडमेंट्स है। कानून ये बनाया कि अगर कोई सांसद जीतने के बाद पार्टी को छोड़ता है तो वो किसी भी पद पर नहीं रहेगा, वो किसी भी पद को होल्ड नहीं करेगा। ये कानून बनाया गया 52 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1985 में। बात करते हैं पी की। पी का मतलब क्या होता है? पी का मतलब होता है पंचायत।
गांव के वेलफेयर के लिए हमने एक अनुसूची जोड़ी, 11वीं अनुसूची, कौन से संविधान संशोधन से? 73वें संविधान संशोधन 1992 से। तो पंचायत को हमने ऐड किया और पंचायत के जितने भी प्रोविज़न थे पंचायत के लिए, गांव के लिए, पंचायत में जो गांव ब्लॉक आते हैं उनके वेलफेयर के लिए हमने पंचायत अनुसूची में रखा और इन्हें कुछ क्या दिए गए, आइटम दिए गए कि इनके लिए भी कानून बनेंगे। इसके बाद बात करते हैं एम की। एम का क्या होता है? एम का मतलब होता है म्युनिसिपैलिटी। म्युनिसिपैलिटी जो होगी वो आपकी कौन से संविधान संशोधन से होगी? वो होगी आपके पास 74वें संविधान संशोधन से 12वीं अनुसूची के तहत म्युनिसिपैलिटी को जोड़ा गया। यानी कि ग्रामीण के लिए अगर हमने पंचायत ऐड की थी तो शहरों के लिए हमने क्या ऐड किया? म्युनिसिपैलिटीज़। तो इसके लिए म्युनिसिपैलिटीज़ के अंदर नगर निगम, नगर निकाय, जितने भी सभासद, ये सारे के सारे म्युनिसिपैलिटीज़ के अंदर जाते हैं। और इसमें भी हमने आइटम डाले कि इसके ऊपर भी क्या होंगे, कानून बनेंगे। तो इस तरह ये हमारी 12 की 12 अनुसूचियां थी जो हमने एक ट्रिक के माध्यम से समझी और उसका हर वर्ड का, यानी कि पहली अनुसूची में क्या है, दूसरी अनुसूची में क्या है, तीसरी अनुसूची में क्या है, डिटेल पूर्वक मैंने बताने की पूरी कोशिश की है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और पढ़ते रहिए। अब जो नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे एक अच्छे वीडियो के साथ और अच्छी ट्रिक के साथ, तो पढ़ते रहिए, अपना ध्यान रखिए। Take care, bye bye.